तमें भविश्य माटे तयार CNBC बजार ना इबिक्स कैश स्टूडियो मा प्रवेशी रहा छो लिक्विडिटी ना फ्रेंट उपर ना जे निनायो शे ए आपनने आवता देखा शे आना सोथी मोटी वाद के व्याद दरों मा वुद्धी माटे अरी बे गवर्नर्शू विचारी रहा शे एना माटे नी पन विगतो आपनी समक्षा आवती देखा शे तो आखास पोलीसी नी चलता माँ आपनी साथे जोडाशे बीएसी ब्रोकर्स पोरम ना चीफ एकनोमिस्ट अने चीफ ओपरेणिंग ओफिसर अधिजय श्री निवास एकसिस्ट मुस्टल फंड ना फिक्स्ट इंकम ना डेप्यूटी हेड देवांशा आने मार्केट एक्सपर्ट पतेल तो फर्स्ट अफोल प्रतित आपनी पास आविशू गुद मॉर्निंग शूप परस्पेक्टिव आपनो बनी रहा शे परन्तु मार्केट ने खास हे जानुँँचे गवर्नर साइब ना पासे थी के आवनार समय मां कही रितनो अर्भी आई नो रूख रहे से के अर्भी आई कही रिते इंट्रेस्टेट हाई कत्पतो आ सिनारियो उपर डिसकस करें अने आपने खास करी ने बजेट पछी जोई के जिरिते बॉरोइंग गवर्मेंट नुझे वद्वाने कारानेक बॉन डिल्ड मां जंपावे हो तो जहां 6.955 सुधी आपने बॉन डिल्ड जता जोया था जवासन जोग मां गवर्रनर साहब कै लिते रोड में पाप से आवनार समय मां रेट हाइक ने लिए अथवा तो पॉलीसी ने लिए एनी उपर खास करी ना मार्केट नी नजर रह से के आवनार क्या थी एलो को रेट हाई करवा मते विचारी रहा चे अथवा तो क्या सुध पर्सपेक्टिव से अपनी पासे थी आएक पर्सपेक्टिव ये समाजवा मागेशू के आपना जोए तो बॉंड इल्ड आपने थोड़ाक शूटब थाता देखाया थान हवे ये पछी आपने जोए तो ऊपना लेवल उपर आपने एलिवेटेड लेवल उपर सस्टेन थात ये सब्सक्राइब था पासे बॉलिसी नहीं तो वे नेक्स पोलिसी थी तो आपने वियात दनी बिठी तरफ आगण वदीशूं थोड़ा इनाप्रण चेंज खर्छे है थोड़ बहु गरोटनो इंफ्लेशन आउट्लूग चेंज कर्से पर रेपोर रेठाय का चेंज नही वार्था नजर एक चीज पर रहे है कि अच्छ चेंज करेंगे हमारों पॉइंट षचे कि प्रॉबाबली ए फिफ्टी फिफटी प्रॉबाबिटी चेक श्रांज चेंज कर शेके अर्च चेंज कर से अप्रिल पॉलिसी मा बेटीवीन फेबुरुरी ने एप्रिल एलो का प्रुबाबिलेटी टुड़े अल्सु इसा भें मोटा मोटी मार्केटनी प्राइजिंग चार्टका नी थाई गई छे इना भें रिवस्ट्रापोर एफ्टाइक नो एक्सेब फोर सम् तैक्टिकल एक्टम टेकनिकल तोड़ों सेल ओफ आवे अर्दों एकर लाक माते छोड़ी ने कई मोट्टों सेल ओफ देखातो नतीव I think अगर नुट्र स्टांज कर से तो मार्केट 10-15 बेसिज नो सेल ओफ अक्रोस दे कर अपरे जोवी शकिशो guidance माँ विकाज हमारो विव चे कि इन्फलेशन, ग्लोबल सेंट्रल एंवार्मेंट एओ छे कि जा इन्फलेशन पर्सिस्टेंट छे अने ग्लोबल सेंट्रल बैंक अवादरा होकिस थे तो अर्ब आपरेल ओन्वर्ड्स आइधिन्स पात आपी देख छे market currently around 375 to 4% operative rate अने accommodative stance price करी रहो छे तो एना करता अगर कई negative वावी तो bond deals पर थोड़ो आजे impact देखाई शके आपनी पासे थी एक परस्पेक्टिव जे समझवा मागेशू ए बनी रहो छे कि जे प्रमाणे नो आउट्लूक अतियर आपने जोए तो गवर्मेंटे बजेटनी इंद जे बोरोइंग्स माटे नो आपियो छे अने मुट्व बोरोइंग जे शे ते आपने आ फ्रंट उपर थी आउट्व जे देखावानू छे एनी इंपेक्ट आपना bond market थी मांडिये न ओवरोल जे आखा फ्रंट छे आपना लिक्विडिटी नो एना उपर आउटी देखा शे तो आप परस्पेक्टिव ने केविड इतना जोई रहाश हो लिक्विडिटी ने या एटलिस्ट स्क्विज करवा माटे नी वाद थाश है कि ए पना ती आने संभावना ओशी देखाए रही छे अपना अर्च तंत्र छे ने यह जोपन बेजिकली रिवाइव थाई रही छे आपने कोवीड नाइन जे पाचला वे वरस्ती आखा अर्च तंत्र ने चकड़ी राखे लू छे एमां थे आपनो डेटा रिलेटिवली इंप्रूव थे रहे छे आपना छला क्वाटर नो जी अर्च परसंट परसंट बेज रेट अने प्लस माइन फ्टू परसंट एटे 6 परसंट क्रोस ज्यांसुदी इंप्लेशन नहीं करें पून नती मानतों आर्पी आई कोई पन जागी उतावड कर्शे इंटरस्ट रेट वधार वावाबा प्लस तमें जो सो तो फिसकल डेफि जिए बॉरोइंग्स नो पन जी इशू हा तो आपणे बजेट मां भी सरकारे जे कैपिटल कैपेक्स पर ध्यान आपिए उचे 7.3 लाक परोड पीज नो कैपेक्स बजेट मां अना अना लिदे मार्केटे पन बजेट ने आवकार यू हतू अन्य नीड ओफ दी अवर भी छ आपड़े सारा चार टकानों फिस्कल डेफिसित ने मैनेज करवानू अपड़े यह जोसू तो अत्यार आर्बी आइए भी हूं आनूशू के थोड़ू वेट अन्वाच अप्रोट मां जसे अकॉमडेटिव स्टैंड कंटीन्यू राख से अने बेजिकली जून पछी कदा इंफलेशन एक्चुली वधी गयू छे अथवा इकनामी मां बेजिकली प्रेशर आवे चे तो कदा चे इंट्रस्ट रेट वधार है ची यूएस अनी यूरोपनी वात करिये तो येस त्यां इंफलेशन घणा हाई लेवल पर चे अमेरिका मां साथ तका इंफलेशन चे जे अपनी एकनामी ये भी छे निके जी मां फॉर्मल इनफॉर्मल वेव सेक्टर मोटा पाया नो भाग बजवे छे प्लस जे सेलरीड वर्क छे कि एक मोटा भाग नो वर्क छे जे ये माई ना बेजिस पर बेजिकली घर लेतु हो इचे कार लेतु हो इचे बाकीनी वफ्तु कापिटल बुट्स बाई करवानी ट्राइ करतू होई शे तो इमना माटे मन्थली EMI एक बहुँज इंपॉर्टन्ट फैक्टर बनी जाए चे मन्थली EMI करेट इसले एनी अंदर एक वाइटल फैक्टर हूं मानुशो के आर्पीया अत्यारी भी तमें जोशो ने तापड़ पर एक्सपांशन माटे बिजिकली ट्राइ करी रहा चे तो आवा टाइम पर हूं मानुशो के आर्पीया इथो वेटेन वाच करसे अने जून पछी कदाच बिजिकली इंट्रस्टेट वधारवानू नकी करे तो आएक परस्पेक्टिव आपन नहीं देखाई शके छे अने इनी साथ है आपने जोएतो तो तियार एक बिजा समाजार पणाई रहा चेना उपर पर नजा कर ले तो आवधी काले सेबी मां डियारेश भी दाखिल करी शेके छे लाएसी अने IRDI एतला के जे इंशिरन्स रेगुलेटर ओर्थोरेटिस छे इमना तरफ थी पन एने एलाएसी ने एक ग्रिन शूट मरतो देखाई रहा चे के देखाई रहा चे अने एलाएसी ने प्रस्ताव ने मंचुरी मरी शे अने डियारेश पी पन या आउतीकार सुधी मां सेबी न अटे नी जे एक सेधांतिक अर्थियासुदी ने आपने मंचुरी इन वाद करता ता हवे आ सेधांतिक मंचुरी आगरवदी याने ओन पेपार आवी चुकी छे अने एहां सेबी नियंदर डियारेश पी पन आया फाइल थतु आपन ने देखाई शोके जे तो ये परस्प अब एक परस्पेक्टिव आया खास देवांग जी आपे जे बात करी क्या है जे ओली सीन देर एमनों जे स्टेंस चे ए बदलाई शके शे एमनी जे दिशा निलदेश आपन आपिया ता है अकुमुनिटिव मां थी न्यूट्रल तरफ जवा माटी नी वात आपने अनुमान करी रहा शे पन एक कंसर नहीं है पन छे जे अधितिया जी है कि आपने अत्यार अजू ए लेवल उपर नधी पोजिया का आपने एकोनोमिक फ्रेंट उपर वधारे श्ट्रोंगली एक्टिव थाता देखाया ने पास्ट मा पन आपने जोई हुशे कि आपना गवर्नर साहि अधिन एक रिलीफ रैली आऊ से अक्रोस मार्केट सेग्मेंट किमके मार्केट थो नेगेटिव गए बजट पची बोर्रेंग बहुँए अधारे हातो और मार्केट ने थोड़ो एक्स्पेक्टेशन ने एऊ तो अगर गवर्मेंट है तो अगर रभी लिफ्टिंग कर वा अधिन से अधिन किमकेट एक रभी इन थो यहां भी आप डिखर, वहा है उर्षा इन रहीं किर्ट मेंट मार्केट मार्केत से लिवर्फ रैली मार्केट अऽी प्राइट, बहु चोजुमें कि है अधिन भी रावर्मेंट करमें गार्ट्ट मार्केट् heti अक्खर आजनादेव से जे कॉंबडेशन प्रोवाइड करे चे यह मारा इसाब है दिरे दिरे प्रोवाइड कर से तो आज शॉट लिव रैली मा बहु लाम्बो के बहु डूरेशन एड करवानों कोई मतलब न थी आइ तिंग यह बहु शॉट लिव डिलेशन अगरेशन अपने आप उपर आपने शूल आगया शे तो बैंकिंग सेक्टर मने कुबद सारू लागी रही है जिरे ते एसेट क्वालिटी सुधरी रही है जिरे आगर जिता एकोनोमी का ग्रोथ नी साथ है जे लेंडिंग डिमांड वदवानी छे आप दानी सिधी इंपेक्ट तमने बैंकों ना जुआ मढ़ा से तो मारी दरश्टी आजे आपड़ी रहाज हे कि पेस्व बैंकों पांचिपांच शाथ सत्व रसना तो किलिक पीस्व बैंकों अल-टाइम हाई परफॉमेंस आपी रही है जे इसेट कॉलिटी सतत्त शुधरी रही है प्राइवेट बैंकों मां आपन लें और वच्पू सब्सक्राइब कोची सब्सक्राइब कैने-घृ फ्रि explode आउ टिरेंकों नीया से दुबर अऊंसर अट leojता जो नीयां, आउट कों सब्सक्राइब केत चे चाहिए, क्यों.. ते श्यों हां पहें आउंठा, कर देनि लेतों हो long-down Trevor book आपने पुलीसी ने रिलेटेट जे आपने स्टेट्मेंट आवता देखा शे में फेक्टर आपने आज चर्चा माथी जोई रहा शेये शे कि व्याद दबाव रुद्धी माटे नो आउटलूक आगामी वर्ष माटे नो शुहा आपे शेयान साथे जे आतिया सुधी नो अकमोडिटिव स्टेंस अतू ए स्टांस नी अंदर कोई बदलाव करे शे के नथी करता एना उपर खास आपने एक फोकस रहे शे प्लस बिजू पासु आपने जे फोकस मा रेतु देखा शे एपन रेतु देखा शे का यहाँ आपे गवर्नर साहिब आयां इन्फलेशन ना फ्रन्ट उपर ना केविरीत ना आपने व्यूज अपता देखा शे आपने जो इन्फलेशन ना डेटा वाइस आपने जोए तो परिस्तिती आपने एकली खराब थती नथ देखा यहाँ पन रिसेंट टाम निंदे जे कुरूड प्राइजीज आपने शूट अप थेया शे तो आँ अंडेटोन इफेक्ट ने गवर्नर साइब केविरीत ना अड्रेस करेश है कि यहाँ थी पजी आपने चोए के एमनों आउटलूक जेशे ते यहाँ थी वदार कोई चिंता वाड़ू नथी बनतू अने जे स्टैंस चे अकॉम्रेटीव साइड नू ए यह थावत तो आँ पर्स्पेक्टिव जेशे ते आपने खास एक फोकस मा रहता देखाये शक्षे और ए फ्रेंट उपर आपड़ू खास आद्दा दिवस नू फोकस पन रहता देखा शे केमना तरफ थी आँ अंगेनी शुम वात केवाम आवी रही रही शे माकेट सुपर नजा करो तो ए अत्यार आपने पोलीसी पेला थोड़ाक फ्लेट टू नेकिटिव साइड उपर आउता देखाये रहा शे जे स्ट्रेंथ आपने ओप्रिंग सेशन मा चोही रहा था ए नथी देखाये रही एतले क्यांक नेक्याक क्यूज लेवामाटे नो प वरोइंग प्रोग्राम बाद आपना जे बहुन इल्ट चे एना उपर आपने इंपेक्ट ओल्रेडी आवती देखाये चुकी है थी हवे आप वरोइंग प्रोग्राम ने केवी रितना सपोर्ट करशे आने ग्रोथ माटे नो जे फोरकास जे आपना सरकाल तरफ ती एक पॉल करियो है तो एमा आपने एक क्लियरली बदा तरफ ये वस्तू समझ अमढ़ी आधी के जो हाईक थशे इंट्रेस्ट ने इंदे तो पेलो जे हाईक आवती देखा शे रिवस रेपो रेट ने इंदर आवती देखा शे एडले रिपो रेट ना फ्रन्ट उपर आप आपने जो ये तो बेंकिंग सेक्टर उपर कि आपना जे बोरों अश्चेमना उपर इया सिधी आवती नहीं देखाई रोश्य प्राइमीरी जे इंपेक्ट्ट आतियर आपने एंटिसिपेट करें आशी ए बेंकिंग सेक्टर उपर आव आवर जो रिवर्स रेपो रेट नी वधारो आउत्तो देखाए एवी संभावना आईया नथी देखाए रहे अवे एनी पेला तमें जो के ओल्रेडी बेंकिंग सेक्टर जेशे आपनु गईकाल ना ट्रेडिंग शेशन निंदर आपने देखाए हुके एक अनुमानीत मुक्की दिदू हतु के याँ व्याद दर व्रुद्धी नहीं थाए अन एना कारने आपने जोयोतो गईकाल आपने एक सारी रेली पर जोय चुकिया शे आदना दियोस बापन मार्केट कोई डाउनसाइड उपर न थी हा पोलीसी नी पेला नी राजोई रहे आछे कि येवीर इतनु एक्षय नहीं आती बन्तु देखाए रहे हो शे पर्टिकुलरली अहीं आपने जोयोतो एक मोमेंटम जेशे ते बडलातू आदना दिवस्तू देखाए शोकेशे देवां अहीं आपने जो बोंड इल्ड ना फ्रेंट उपर जोये तो ए आपने संकेत तो एज आपी रहा शे कि व्याद दर्मा वृद् आपने जोड़ी नहीं था एवु अतियारे सिक्यूरिटीज मार्केट तो एंटीसिपेट करीन चाली रही हो शे अतियारे बद्धा डेठा आपना स्ट्रॉंग देखाई चानके आपनो बेज इफेक्ट लो अरो पागर ना सम्निवा इतले आमा उमानू चुका आचे तो डेफिनिटली अपने टूस्टेंडर्स कंटीनिव राक्ष्यार दियाई अने बॉंड इल्स पर लगब ए तर अप एक्सेक्षण में बॉर्म सीजन गेटिंग को वे तो एक्स लाइ टो अजाए टो इच वे एक टूस्ट्व लोगड वे फ्याप्य अरॉर अजाए अने इतले प्र एक्समा इतले इल्स पर बेदिए कोंट्री होड़ी इनने प्से उन इन्स पंटेंग्स चानकेंव एक्रफ especially in contact intensive sectors even as supply disruptions persist and restrained workforce participation tightens the labor markets with inflation at multi-decadal highs in a number of countries the evolving macroeconomic environment is being rendered highly uncertain by divergent monetary policy actions and intentions by central banks across the world financial market volatility and geopolitical tensions are adding layers of ambivalence to the overall global outlook notwithstanding a highly transmissible third wave driven by the omicron variant of covid19 india is charting a different course of recovery from the rest of the world india is poised to grow at the fastest pace year on year among the major economies according to the projections made by the international monetary fund that is the imf this recovery is supported by large-scale vaccination and sustained fiscal and monetary support once again frontline warriors have admirably reason to the call of duty as we gain valuable experience from repeated waves of the pandemic our response and our overall responses are also becoming nuanced and calibrated protecting protecting life is paramount and protecting livelihood is rising in the hierarchy of priorities the focus is on securing the economic and financial conditions of the vulnerable the wage earners and all those who have been affected the most accordingly the emphasis is shifting to targeted containment strategies and a push towards universal vaccination and booster doses this approach is being complemented by increased adoption of of technology in our workplaces and in our day-to-day lives the effort is to limit the extent of disruptions to the economic activity in this overall environment and this background the monetary policy committee that is the mpc made on met on 8th 9th and 10th february 2020 22 and based on an assessment of the current macroeconomic situation and outlook it voted unanimously to keep the policy reported unchanged at 4 percent the mpc also decided by a majority of 5 to 1 to continue with the accommodative stance as long as necessary to revive and sustain growth on a durable basis and continue to mitigate the impact of covid 2019 on the economy while ensuring that inflation remains within the target going forward the marginal standing facility that is msf rate and bank rate remain unchanged at 4.25 percent the reverse repo rate also remains unchanged at 3.35 percent the mpc flagged the potential downside risks to economic activity from the highly contagious omicron variant reassuringly the symptoms have remained relatively mild and the pace of infections is moderating as quickly as it surged there is however some loss of momentum in economic activity as reflected in high frequency indicators such as purchasing managers indices for both manufacturing and services finished steel consumption and sales of tractors two wheelers two wheelers and passenger vehicles the demand for contact intensive services is still muted going forward positive impulses for quickening the pace of recovery emanate from buoyant robbie prospects robust export demand accommodative monetary and liquidity conditions improving credit offtake and the continued push on capital expenditure and infrastructure in the union budget the mpc also noted that consumer price price inflation has edged higher since the last meeting but largely along the anticipated lines the increase in inflation in december was entirely due to unfavorable base effects despite month and month decline in prices large buffer stocks of cereals large buffer stocks of cereals and effective supply side measures augur well for food inflation core inflation remains elevated but demand pull pressures are still muted the renewed surge in international crude oil prices however needs to be closely monitored on balance headline inflation is expected to peak in q4 21 22 that is in the current quarter within the tolerance band and then moderate closer to the target in the second half of 22 23 providing room for monetary policy to remain accommodative at the same time output is just barely above its pre-pandemic level while private consumption is still lagging global headwinds are accentuating overall taking into consideration the outlook for inflation and growth in particular the comfort provided by the improving inflation outlook the uncertainty is related to omicron and global spillovers the mpc was of the view that continued policy support is warranted for a durable and broad based recovery i would now like to focus on the domestic growth scenario in india real gdp growth at 9.2 percent for 21 22 takes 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 uh you know takes it modestly above the level of gdp in 2019 20 private consumption the mainstay of domestic demand continues to trail its pre-pandemic level the persistent increase in international commodity prices surge in volatility of global financial markets and global supply bottlenecks can exacerbate risks to this outlook going forward governments thrust on capital expenditure and exports are expected to enhance productive capacity and strengthen aggregate demand this would also crowd in private investment the conducive financial conditions engendered by the rbi's policy actions will provide impetus to investment activity the surveys done by the reserve bank reveal that capacity utilization is rising and the outlook on business and consumer confidence remain in optimistic optimistic territory which should support investment as well as consumption demand the prospects for agriculture have brightened on good progress of winter crop sowing overall there is some loss of momentum of near term growth while global factors are turning adverse looking ahead domestic growth drivers are gradually improving considering all these factors real gdp growth is projected at 7.8 percent i repeat 7.8 percent for 22 23 with q1 22 23 at 17.2 percent q2 at 7 percent q3 at 4.3 percent and q4 at 4.5 percent i would now like to turn to inflation the cpi inflation trajectory has moved in close alignment with our projections in particular in particular the softening of food prices is providing welcome relief the improving prospects for food grains production and the expected easing of visitable prices on fresh winter crop arrivals are adding further optimism moreover the softening of pulses and edible oil prices is likely to continue in response to strong supply side interventions by the government and increase in domestic production the hardening of crude oil prices however presents a major upside risk to the inflation outlook core inflation remains elevated at tolerance testing levels although the continuing pass through of tax cuts relating to petrol and diesel last november would help to moderate input cost pressures to some extent the transmission of input cost pressures to selling prices remains muted in view of the continuing slack in demand further as risks from omicron win and supply chain pressures moderate there could be some softening of core inflation on balance the inflation projection for 2021 22 is retained at 5.3 percent with q4 that is the current quarter at 5.7 percent on account of unfavorable base effects that ease subsequently in particular cpi reading for january 22 is expected to move closer to the upper tolerance band largely due to adverse base effects taking all these factors into consideration and on the assumption of a normal monsoon cpi inflation for 2022 23 is projected at 4.5 percent with q1 22 23 at 4.9 percent q2 at 5 percent q3 at 4.2 percent and q4 at 4.2 percent with risks broadly balanced at the current juncture the conduct of domestic monetary policy is primarily attuned to the evolving inflation and growth dynamics even as we remain watchful of spillovers from uncertain global developments and divergent monetary policy responses our monetary policy would continue to be guided by its primary mandate of price stability over the medium term while also ensuring a strong and sustained economic recovery as stated by me earlier on several occasions our actions will be calibrated and well telegraphed i would now like to touch upon certain issues relating to financial stability a strong and well-functioning financial sector fortifies the foundations of growth and development the reserve bank has accorded the highest priority to preserving financial stability by taking quick and decisive steps to ease liquidity constraints restore market confidence and prevent contagion to other segments of the financial market we have been also strengthening the regulatory and supervisory framework for both banking and non-bank financial sectors to proactively identify assess and deal with the vulnerabilities thus despite the pandemic induced bouts of extreme volatility the Indian financial system has remained resilient and is now in a better position to meet the credit demands as recovery takes hold and investment activity picks up the balance sheets of scheduled commercial banks are relatively stronger with higher capital adequacy reduced NPA higher provisioning cover and improved profitability than in the previous years we have to be however watchful of the impact of the pandemic on the banking and the NBFC sectors when the effects of regulatory reliefs and resolution fully work their way through banks and other financial entities would be well advised to to further strengthen their corporate governance and risk management strategies to build resilience in an increasingly dynamic and uncertain economic environment they also need to continue the process of capital augmentation and build up appropriate buffers I would now like to touch on certain issues connected with liquidity and financial market conditions the pandemic has delivered a once in a century crisis with a health shock morphing into a macroeconomic and financial shock the RBI undertook a slew of measures to deal with such an exceptional situation as a consequence borrowing costs fell to their lowest levels in decades and spreads narrowed across rating cohorts record levels of government securities corporate bonds and debentures were issued corporate entities have been able to de leverage seamlessly and reduced high cost debt while improving profitability and retained earnings for future capital expenditure overall the financial sector has remained fully functional and has anchored the process of economic recovery in our assessment the policy actions of the reserve bank have yielded the desired results in a smooth and orderly manner with these objectives being achieved on an ongoing basis the reserve bank has turned to rebalancing liquidity on a dynamic basis while maintaining adequate liquidity in support of its accommodative stance this rebalancing has involved two sided operations first that is on the one side rebalancing liquidity from overnight fixed rate reverse repo towards 14 day variable rate reverse repo that is VRRR auction as the main operation supported by fine tuning auctions of varying tenors as envisaged in the revised liquidity management framework of February 2020 and second that is on the other side conducting repo auctions of conducting repo auctions of one to three day maturity to meet transient liquidity mismatches and shortages as for instance in the recent case of more than expected GST outflows during the third week of January 2022 the key to effective liquidity management is the timing and having a nuanced and nimble footed approach that responds swiftly to the manner in which liquidity tilts as a result of RBI's rebalancing operations the daily average absorption under fixed rate reverse repo has moderated sharply since August 2021 when the rebalancing started overall system liquidity however remains in large surplus though it has moderated over the same period reflecting the migration of surplus liquidity from overnight window to longer tenors the effective reverse repo rate which is basically the weighted average rate of fixed rate reverse repo and the VRRR's of longer maturity the effective reverse repo rate increased from 3.37 percent as at the end of August 2021 to 3.87 percent as on February 4 2022 that is last Friday it may be recalled that while instituting the revised liquidity management framework on 6th of February 2020 the daily fixed rate repo and of I repeat the daily fixed rate repo and the 4 14 day term repose within a reporting fortnight were withdrawn in view of the pandemic and the related work from home social distancing protocols the MSF and the fixed rate reverse repo windows were made operational throughout the day instead of only at end of the day under normal circumstances this passive mode of liquidity management worked well throughout pandemic conditions in ensuring adequate provision or absorption of liquidity as warranted by the evolving market conditions with the progressive return of normalcy including transient demand for liquidity from the reserve bank it is logical to restore the revised liquidity management framework in order to make it more flexible and agile accordingly four decisions have been taken first variable rate repo operations I repeat variable rate repo operations of varying tenors will henceforth be conducted as and when warranted by the evolving liquidity and financial conditions within the CRR maintenance cycle second variable rate repos that is V double R as I would call it variable rate repos and variable rate reverse repo that is V triple R of 14 day tenors so variable rate repo operations and variable rate V triple R auctions of 14 days tenor will operate as the main liquidity management tool based on liquidity conditions and will be conducted to coincide with the CRR maintenance cycle third these main operations will be supported by fine tuning operations to tide over any unanticipated liquidity changes during the reserve maintenance period that is during the fortnight ending on the reporting Friday auctions of longer maturities will also be conducted as warranted fourth with effect from first of March 2022 the fixed rate reverse repo and the MSF operations will be available only during 1730 hours to 2359 hours that is from 530 p.m. to 1159 p.m. on all days and not during 900 hours to 2359 hours so instead of 9 am in the morning till 1159 p.m. in the night now it will be available from 530 p.m. to 1159 p.m. in the night and this will be available on all days as in and this is you know this revised timing of all day operations of this reverse repo and MSF it was as you would recall it was instituted on 30th March in response 30th March of 2020 in response to the pandemic situation so now that on the liquidity front we are returning to normalcy we thought it was time to go back to the status quo ante market participants are advised to shift balances out of the fixed rate reverse repo into VRR auctions VRR auctions and avail the automated sweep in and sweep out facility that is ASISO facility in the eKuber portal for operational convenience the sweep in and sweep out makes the entire process of if you want to utilize the MSF facility or you want to utilize the reverse repo fixed rate reverse repo facility at 1159 p.m. or 11 p.m. after 11 o'clock in the night then there is the system is automated and we have put in place what is called the ASISO facility the details are given as a footnote in my statement for those who would like to have a look at it may please have a look in the forex market the Indian rupee has shown resilience in the face of global spillovers even relative to the EME peers India's external sector vulnerability India's external sector sustainability is anchored by high foreign exchange reserve buffers as a modest level of current account deficit you know let me let me put it again I think there was some miscommunication India's external sector sustainability is anchored by high foreign exchange reserve buffers and a modest level of current account deficit CAD in first half of 21-22 the current account deficit was 0.2% of GDP underpinned by robust exports of goods and services the merchandise trade deficit has widened in recent months partly due to elevated crude oil prices and rise in non-oil imports in line with the domestic economic recovery buoyant services exports led by IT services with strong prospects for growing going forward are however likely to keep the current account deficit contained well below 2% of GDP during 2021-22 that is during the current financial year moreover foreign direct investment flows remain strong which along with other forms of capital inflows are expected to comfortably finance this modest level of current account deficit in a global environment rendered highly volatile and uncertain by diverging monetary policy actions and monetary policy stances by various central banks geopolitical tensions elevated crude oil prices and persistent supply bottlenecks emerging economies are vulnerable to destabilizing global spillovers on an ongoing basis thus policy makers face daunting challenges even as recovery from the pandemic remains incomplete on its part the reserve bank has been and will continue to insulate the domestic economy and financial markets from these spillovers further while the RBI will continue to focus on smooth completion of the government borrowing program market participants also have a stake in orderly evolution of financial conditions and the yield curve it is expected that market participants will engage responsibly and contribute to cooperative outcomes that benefit all let me now proceed and make a few more a few additional measures which you know we have decided and let me now go and announce a few more some more additional measures the fact first one relates to extension of the on tap liquidity facility for emergency health services and contact intensive services on tap liquidity facilities of rupees 50,000 crore and 15,000 crore for emergency health services and contact intensive services contact intensive service sectors respectively were announced in May and June 2021 during the second wave of the pandemic banks were given certain incentives for lending under the two schemes on account of the continued uncertainties brought on by the third wave the two schemes are now being extended from 31st March to 30th June 2022 next one relates to the voluntary retention route enhancement of limits the voluntary retention route scheme that is the VRR scheme it is different from the VRR which I referred to earlier that related to the repo operations so this is the voluntary retention route scheme was introduced in March 2019 to facilitate long term investment by foreign portfolio investors that is FPI's in debt securities issued by the government and the corporates the response to this scheme has been very encouraging it is therefore proposed to enhance the limit for investments under this scheme by rupees 1 lakh crore from rupees 1.5 lakh crore at present to 2.5 lakh crore with effect from 1st of April 2022 this will provide access to additional sources of capital for both domestic debt market for domestic debt market including the government securities next announcement is as follows the guidelines for credit default swaps that is CDS initially issued in 2013 were reviewed and draft guidelines were issued in February 2021 for public comments taking into account the feedback received the final CDS directions are being issued today these guidelines will facilitate development of a credit derivatives market and deepen the corporate bond market in India the next announcement relates to permission to banks to deal in foreign currency settled rupee derivative markets banks in India have already been permitted to offer rupee interest rate derivatives such as overnight indexed swaps that is OIS to non-residents now it has been decided to allow banks in India to undertake transactions in the offshore foreign currency settled overnight indexed swaps that is FCS OIS market with non-residents and other market makers this will reduce segmentation between onshore and offshore markets enable more efficient price discovery and further deepen the interest rate derivatives market in India the next announcement is very important for you know very important with regard to digital payments and with regard to government implementation of government schemes and this relates to enhancement of the cap under the E rupee which are basically prepaid digital vouchers using the UPI the E rupee prepaid digital voucher developed by the NPCI was launched in August 2021 the single use cashless payment voucher has a cap of rupees 10,000 at present it is now proposed to increase the cap of E rupee vouchers issued by the central government as also by the state governments from rupees 10,000 to rupees 1 lakh per voucher and permit such E rupee vouchers to be used more than once until the amount of the voucher is completely redeemed this will further facilitate the delivery of various government schemes to the beneficiaries more efficiently the next announcement relates to enabling better infrastructure for trades settlements the trades receivable discounting system that is trades facilitates the financing of trade receivables of micro small and medium enterprises that is MSMEs transactions in trades are settled through the national automated clearing house system that is NAC system keeping in view the requests received from the stakeholders and to further enhance the ease of financing the growing liquidity requirements of the MSMEs it is proposed to increase the NAC mandate limit from rupees 1 crore at present to rupees 3 crore for trades related settlements the next announcement and this is the last announcement before I conclude I request your patience this relates to issuance of master direction for IT outsourcing and master direction on information technology related to governance risk management etc extensive outsourcing of critical IT services leveraging of technology by regulated entities of the Reserve Bank and increasing use of digital channels by customers expose the regulated entities to significant financial operational and reputational risks a need was therefore felt to review and consolidate and also streamline the existing guidelines accordingly two draft directions will be issued for comments of stakeholders and members of the public the first one relates to Reserve Bank of India IT outsourcing directions 2022 the second one relates to Reserve Bank of India information technology information technology governance risk controls and assurance practices directions 2022 let me now conclude we are living in a world of Knightian uncertainty in the absence of determinate knowledge about the next mutation of COVID-19 the ability to forecast the future course of the economy is so contingent on the evolution of the virus that one prognosis is as good or as bad as the other and as ephemeral if the last two years of living with the virus have taught us anything it is to remain humble but grounded in self-belief never losing confidence and optimism as the great Lata Mangeskar whom we lost recently sang in her immortal voice together with the spirit behind the next line of this beautiful song she has conveyed an eternal message of optimism we in the Reserve Bank have remained steadfast in our commitment to safeguard trust and confidence in the domestic financial system as we rebuild rebuild the foundations of strong and sustainable growth with macroeconomic stability this has been our anchor in the ocean of uncertainty we are inspired by Mahatma Gandhi's spirit of constant striving amidst challenges and I quote Satisfaction lies in the effort I repeat Satisfaction lies in the effort Full effort is full victory Thank you Stay well Stay safe Namaskar Namaskar with the improving अनुमान हताय नाथी बिलकुल विप्रित अकोमोटी डू स्टांस पन येथावत राखियो शे अन व्यादधर्मा वृद्धी माटेन आपन कोई अपन अतियार संकेत अपफाम नथी आई वर्या अधितियब जेर इतना आपे पॉलिस्यान शर्वात पेलाज किदू हतू कि ये एक अनुमान हतू कि अतियार आपने एक कोई लिवल उपर नथी कि ये आपने कदाच आप्रकार ना लिक्विडिटी टेपिंग के वशी व्यादधर्मा वृद्धी तरफ आगडवदी अन एश प्रकार नो यहां आउटलूक गवर्नर साहिवे कही हूँ शुब मेजर टेकवेज आप आ कमेंटरी मा थी लही रहे आशो एक जीडिपी ग्रोथ जे प्रोजेक्ट थयो चे 7.8 परसंट एक खुबज बेजिकली रियलिस्टिक छे अने अचीवेबल छे अत्यारे मैं जे जेतनों एकनोमी नों श्टडी करियू शेन है यह मां आपने एकनोमी मां बेपाट छे एक और्गनाइफ रने अन और्गनाइ जूपन व्यूटेड छे एक आ सिक्यूएशन ने ध्यानमा राखता अकॉमडेटिव स्टैंड कंटीनियू राखो खुबत जरूरी हातू एक सेकेंड जे इंफलेशन नों प्रोजेक्शन करवा मां आगीं चे आखा वर्ष मांटे 4.5 परसंट एपन तमें जो शो तो आपने विंटर ना क्रॉप्स थाया छे आपने वीट चे बधा आपने सारो पाक जो थाई तो आगड जैने सप्लाई साइन कंस्ट्रेंट पन इतला नहीं आवे तो तमें जो ही शको छो कि मैं इंफलेशन कंट्रोल मां रहे शे तो डेफिनेटली आर्बी आई जिया एकॉम हाउजिंग लोन लो रेट्स पर अवेलेबन छे तो घणा बदा मेट्रो सिटीस मां डिमांड फॉर हाउजिंग सेक्टर हैस गॉन अप अने हाउजिंग सेक्टर एक इंपॉर्टन सेक्टर होई चे एकनोमी मां कानके जी रिते कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीस पिक थाई ए रिते जॉब्स ग्रास्रूप लेवल पर भी तरद पिकप थाई चे लस्कॉर्प्रेट एक्सपांशन मांटे कॉस्ट ऑफ कैपिटल खूब जगत जयनुचे जेने जम शायवेबी की तो कि एक्सिटी एक्सपांशन करियों चे तो आ सिचुवेशन नी अंदर एक खूब जगतियनुचे एनू कारण छे कि तम्हें ग्लोबल लेवल पर जोशोने तो अत्यारे यूएस मां इंफलेशन घणो वद्यों पन त्या बेजिकली जे आलोको है आपड़े चीप लिक्विडिटी करेली 2.5 ट्रिलियन डॉलर नुझे पैकेज उपू करेलू अन्ने आगार जोने सपोर्ट करवा मांटे मॉनेटरी पॉलोसी फ्रेमवर्क नों सपोर्ट पर अत्यांत जरूरी छे कारण के आजे आपने कॉर्परेट कैपेक्स एक्स्पांड करू होई तो कॉस्ट ऑफ कैपीटल ये पल्ली वफ्तू छे जेना पर कॉर्परेट्स परी फोकस राखे आने ध्यान मां राखता जे गवर्न साहिबे अकॉंपडेटीव स्टैंड अने कोई पर जातने इंटरस्ट रेट मां फेरफार करियो नहीं मानुस हो कि आपड़े जून पछी भी तमें जूस हो कि जो मॉंसून आपको प्रॉपर ओंसेट ठेक जाया ने मॉंसून प्रेडिक्शन भी नॉर्मल रहे तो इंफलेशन कंट्रोल मां रहे से तो हूं मानुस हो कि अजू थोड़ो टाइम आपड़े आज पॉलसी मां कंट से आपड़ा हत्यारे भले आपनों डेटा सारो देखात होई परसू आपड़े आने सस्टेन करी सक्षू ए अगत्यानों बुद्धो चाने एमाल लोवर इंट्रस्ट रेट एक खुबज इंपॉर्टन रोल प्ले करतू होई छे अत्यारे जो आपड़े एकंदम व्याजतर वधारवा मांडी है तो आजे रिकावरी दिरे दिरे सेट थेई रही छे ये पाची डिरेल थेई जाशे प्लस इकनोमी मां घणों मोटों वर्ग छे जेने आ लोवर इंट्रस्ट रेट थी बेनफिट थेई शके इन टरम्ज ओफ कोई हाउजिन लोन लेवी छे कार लोन ले प्लस और प्रेट से एक्स्पांड करूँ छे एटले बनने बाजू एक कंजम्शन जे एक इंडिविज्वल नी आपने रिक्वार्मेंट होई छे अन्ने इंडियन इकनोमी नो जे थीम छे एक तो एमां कॉस्ट ऑफ कैपिटल हम्मेशा एक अगत्यानों रोल प्ले करतु ह होई छे और कि कॉस्ट ऑफ कैपिटल आपनी लो होई तो आपने हिम्मत करिए के चला आपने घर वसाविए गारी वसाविए तो एक फैक्टर खुबज इंपोर्टन शें एक डिमांड वदे तोज कॉर्परेट में एक्स्पांड करवान होई था कि डिमांड छे एकनोमी मा तो आपने आने वह तक लेहने केपैसिटी एक्सपांड करिए एतले या बन्ने वस्तुने ध्यानमा राखता हूं आनों चुका निर्णे खुबज जरूरी यतो अने हाँ एकनोमी ने सारो एवो बेनोफिट पहुचार से लस आपने एक थोड़ी मैक्रो डीटेल नी पन वा आनों विचारी रहूंचे घनाई बदी मल्टिनेशनल कंपनी इंडिया मा आवा मांगे छे तो आपने बैलेंस ओफ पेइमेंट पर एकंदर है खुबज मजबूत छे मा कोई आपने वह मेजर का इश्यू छे नहीं प्लस तमें जो सो तो एक्सपोर्स आव अपना एक्सपो आप इसको किस तरह से देख रहे हैं और आगे जागे क्या बेंकिंग सेक्टर में जो अभी हम मार्जिन के आउटलुक को देख रहे हैं वो क्या इसी तरह से एलिवेटेड लेवल पर बरकार रहते हुए देख पाएंगे एकदम बढ़िया फैसला है दी रीसेंस भी बहुत स्पर्ष्ट का हुआ है दी सर्पलस लिकुर्टी सिस्टम में है और इवन अभी इंफलेशन जादा दिखने के बाद भी वो आगे दो का वार्टास में वो नीचे आएगा करके उनका मॉडल का ऊपर ये फैसला लिया है अभी बुलावाय है वो कापसिटी उटलेशेशन अभी तोड़ा तोड़ा बढ़रा है बट एकदम वो इनवस्मेंट साइकल के उपर अभी अभी तक चालू नहीं है से एपी एओ रहाएपी बारवर है और धिपनका कर एकदम अचाय एकदम पावाट भी अखाहा है वो कास्ट फचल का सिंप होगा है और अभी इन्फलेशन, I mean, the rate of interest का direction अभी प्रेयरे, अभी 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 बानमारके येल्द भी बड़ावायाल, almost, and even the weighted average, like say, reverse repo rate काया, वो पारे में भी, वो 50 basis point तर वो उपराया करके, वो भी काया, So, यह अनदर अट-लीस्ट वो दो तू तीन क्वार्टर्स के लिए एक अकमदेटिव स्टांड और अग्सिस्टिंग रेट अभी उपर होने का अभी चांसस नहीं देख रहा है. So, वो गुरोथ सैकल फटा-फटाने के लिए यह वो इंक्रिमेंटल काटलिस्ट है. But वो अच्छा फाइसला है और हम वेलकम गतना है इसके बारे में. Okay. चाथा, अश्विन पारेक अटवेसरी इसना, अश्विन पारेक पन आपनी साथे जुड़ाए का आशे. अश्विन जी, आपनो पने एक प्रस्पेक्टिव यहां समझा माँ आगेशू. जे प्रमाणेनों अक्कोमेटिव स्टेंस आपने यह था आत्राइक हुछे. एक प्रस्पेक्ट पर ना अपने ग्रोथ प्रस्पेक्ट माटे नी एंटीसिपेशन जे राकी रहाता स्रकार तरफ थी पर. एनने सपोर्ट आप तु आप स्टेप गवर्णर साहिब नू जोईशे काशे? बिल्कुल, सी बेक तोन परिबोलों गंदा चैनी पासों काम करी हुए. एक अपने जारे मना बजेट माच, डिसेंटली जोई, के सल्कारे आवक्ते केपेक्स माटे ने एक सारू हो, एक सानत्री स्टकार नो एक वधारों करिशे. दिसकेवार्यकर ने शती हरू है, चैने जेवार्यकर ना मौटे दिसेस. दिसकेया आपम साथे कोरू tang केपेक्स माटे घरोजियों केरे जारे मना में देम परिसे. क्या आप जही ने छेला तंचार अपड़े माँ इंफलेशन पॉन छाटकाना दोणती उपर मिलाजवाने कारने पन अर्भी आये पासे एक लेक रूम मढ़ियो क्या वत्ते रेट्स ना स्ट्रक्चर मां के चेंज ना करें निक एक प्रकार में पोमोड़ेटी स्थांस चालू भातें अपने करें करें लिन ठाब आयुआ यहज्टी ना स्टी आपने हुआ हो यह शक्की है कि हजी एक अधर अग्यान्मी पॉलिस सी तमिगे शक्या थाता तमैंच चली दर्स पॉलिसी पहला बेह जारीयावी जारी पोविड ने शर्वाटी ने त्यासुधी मांध्यान एक तरहल बंध्यान माँ एक शॉद्ट रेट नियुके अपरोच नियुक बेखा है लिखिडिटी मैallismen ता मेज़र जो खाहने हम अजर अर्य घर करिकर आमीं तमर्छ पो नहीं रहे लगता अनौंसमेंन्ट अनौंसमें नहीं साथे साथे बाखिना जे नवा अनौसमेंट्स हो जे गवर्नर सहीच अबे करया एक अजा वाधार है महात्व नियान खाची लिवा मांगे चे एक अजाओ देरिवेटिवस एंट्रेस्ट डेरिवेटिवस ने बुशान मजवा हमाटे इंडियन बैंक्स ओफ्शूर मांकेट्समा पाटिस्टेक्ट करें ए प्रकार मों एक नवाग्वार को एक जीतिकरीने लिक्विडिटी मैनेजमेंट नी अंदर वधर नवधर इंस्टुमेंट्स हो बैंकिंग सिस्टम और मांकेने मॉनेटरी सिस्टम कामा लगाण शके एक प पार्टिसिपंट्स होने एक साथे मलिना मैनेजमेंट नी अंदर चुदा जुदा इंस्टुमेंट्स द्वारा करवा नुए प्रवाजर चेले एक मारे द्रस्किये डिजिटल पेमेंट नी अंदर सिंप्रिफिकेशन करवा माटे ए रुपी वाउचर नो जे प्रवस्ता जे एक लाग करवा माँ जे एक साथे साथे जांसुदी एक वाउचर पूरु पते निकासुदी बीजु आउचर पन इस्टेट गवर्मेंट्स में खास करिने नैसजी प्रवा एक सांव प्रवण ना प्रवा मालचे एक सारु परबंन करवा माल जा सिस्टी आपडेशी उप झेपास क्रवं अचिंफचह रहे सी करवा मालचे एक पासे प्रादमों एनलिसिस मंगी दैओडियर्टली वेशने ो जान माले ने जडिपी ग्रोथ में एक रियलिस्क आपन साथ बैटा का भूट अभी लिक्विडिटी मैनेज्मेंट ने पॉंठ ध्यान माले ने अब मारे इसाब एने इसाब ने शायबना अनॉस्मेंट होता है कि वह वहाथ वह दो है भीने देखरें ना ने भीना ग्हाँ ना ड लगाँ पॉलिसी न एनोस्मेंट ने बाद आपना आपकर मार्केट्नी कॉंट नियुकलरी प्रटिकुलरी बंकिंग का ने लिए ने रीड्य है आपने इक्राइबार चैनले शणको सब्सक्राइब रहना चैनल कोई परतलाहिस पलेटीटService seemed national यहां। In the sense they are not expecting that inflation is very sticky And second half they are expecting inflationary pressures to reduce And that commentary ői market is very important And I would say even for the banking sector on the whole even in the banking sector one was assuming that this is all the yields But even if RBI were to rate hike increase the rates by 25 basis points Then in the banking sector we have to look that the cost of buying लेधे रहाने करना लेक्ताथी menor होकर मुझे दिदे का प्रवलत क्राशियां अन्हें सेट आप मैंचे बाहना है जहा है खुटनी से बहुता है मुझे अंपर मान्रिट मीन्ना धुट्सम करो सब शक्राफ करें है टौर णैप्रफ के निवांना सब्सक्राइन द्चाइगे घ् यह कोई आर्गू करी सके चे के मेभी RBI कुट भी बिहांड दखो पन ताइम विल से आने एस्पेशली ओल प्राइस के रिए ट्रेंड करे चे जो हमार रहे से पन इंडस्ट्रिल डेटा जे रितनु बजेट बाद जे केपेक्स एक्स एक्स एक्सपेक्टेट छे यह एक्सपेक्टिव आतियरा आपने आपने पोलीसी स्टेट्में आविर एता त्यारे आपती जो हमारी है अवे आपने ध्यान आई शू बनी रहे उख है आएक ट्रांजिस्टरी इंपेक्ट तरिकेट जोश्व आप आजी तो आजिए तो ऐसी चीज़ आपने पना करें पना है अट्व आज भाट्व लाग पेला कि अगर मार्केट मां अगर अकॉमड़ेट्यू स्टांस ने अगर आज़ए कहीं नी करें तो एक रिलीफ रैली आऊश्यार अट्यू आपने जो यह चारां बात्ती दस पेसे रहरा हिसाब फिक विवकोई ठांस ने बिलकुल रिवस्ते पर रेते कई नहीं तेंकर करया ना थी और प्लस एक आइड़न्स पन कई वजा चेंज करिए ना थी अच एंडिव नथी आ तिर रहें अ रहें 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 तेंडिशन रहें त्रेंट जिए फिर्वित नियर्ट र अगर इन्फलेशन ने कुरूड एक बनने प्रोब्लम कंटिनु रहा तो आपने एक गुड मॉन्सून अजुम करूँ जोए और अपने अजुम करूँ जोए कि कुरूड मा वदारे टेंशन ना हूँ जोए नहीं तो आप नहीं जाए तो आए तिंग सम्वेर दाउन दाउन एक महिना शुदी पॉलेशी नहीं जाए शाबे मार्केश थोड़ू रेंज बाउंड रहे छे पर हमारे मोटी रैली देखाती नती आना करता पात्स बेसिस नी और रैली मैक्स टो मैक्स ठही सके बिकॉज जेवू मैं पहला की देलू मार्केट बहु नेगेटिव तो एक रिलीफ रैली आवी शके ये रिलीफ रैली करता हमारे मोट्टू कई मोट्वेंट देखा दू नती आ लेविल्स पर तो आतीरा परस्पेक्टिव आपने इनिश्यल कमेंट से आपने बदा एक्स्ट तरफ थी जाता देखा रहा शे पॉजिटिविटी तरफ नावता देखा रहा शे आने आउटलूक पने यह जो हो तो में मारकेट्स पनेजरी इतना आपने आप तू देखाडी रहे हुशे पोसिटिव जोई रहाशो ओवरोल आपना जे मैनुफेक्ट्रिंग अने जे स्मोल मिड साइज ने इंडस्ट्री इस चेना पर क्या विद इतना ने इंपेक्ट आउती देखा शें सी बेजिकली जे आपड़ा SME से स्मॉल मिडियम एंटर्प्राइस से चापड़ी इक नौमी माँ चालिस टका जेक्टू एक्सपोर्स मां कॉंट्रिपूट करे चे विस्तारिस टका जेक्टू ओवरोन प्रोडक्शन मां कॉंट्रिपूट करे चे यहमने आ लिक्विडिती प्रोड्री सब्सक्राइब करें लेबर प्रोड्लम सथा माइगरंट लेबर जयता रहेला अने प्लस एमां वर्किंग कैपिटल प्रोड्लम तो आज ये गवर्नर साहे पे सपोट आपे लोश आर्बिया पॉलसी मां के कंटिन्यूस लिक्विडिटी सपोर्टर से एंवन ज प्राइस सेग्मेंट मां ते खूब जुपियोंगी रहे से इन फैक तमें जोशो ने तो नाना बिजनस इसने मीन प्रोड्लम चे ले लिक्विडिटी नो होई चे वर्किंग कैपिटल नो होई चे अनने इन्या जो बिजिकली आर्बिया पॉलसी मां जो आवो सपोर्ट मढ प्राइमारीली जी आपने सपोर्ट प्रोड़ करवानों चे ने ग्रासूरूट लेवल पर इमां मानुचुका आर्बियाई निया पॉलसी खरेखर काम गत रहे से अनने आगड़ जत्ता आपना जे में मैंक्रोड एकनोमिक वेरियेबल्स चे एलो एक वेरियेबल्स ने ता परस्प्रेक्टिव तीर आपने बनतो देखाये रहोशे तो आश्वीन जी आपनी साधे जोडायेला शे पणा असाथे ज अधितिय जी ने साधे पार्थी वने कामा खुली सर अब सुब्टों खुनों आबबा अमारी साथे जुड़ा आमाटे ना समय गरे चल्चा कर आमाटे एक ब्रेक माटे रुकाए ब्रेक बाद रश्मीन जी साथे चल्चा आगलो दारीशों यह हमें कवर करता है पर इनको कौन कवर करता है Tata AIG Health Insurance का कॉंपरेंसिव कवरीज मास्क्स, गल्वस, और पीप कित इंतुरूद Tata AIG Health Insurance, अजस्टिण नम, फंटास्टिक का CNBC TV 18 presents Invest Wise, Learn, Earn and Grow Powered by Malkan's View आप दायक पन, जामिनगीरी बजा मा रोकाणे जो खमने आदीन छे रोकाण करता पहला संब्धित तमाम दस्तावेजों आचो असी रीच के? अभी ने बेठा असी रीच के? असी रीच के? असी रीच के? करके बामाई जो बेचान असी रीच के? असी रीच के? असी रीच के मेरे बाप असी रीच के? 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 हाईर रिटर्न्स का आश्वासन देने वाले विज्यापनों या प्रचार करने वालों से बचे एनसी एक कदम सही सोगुना सुरक्षा अश्य कर दो antjemद्स दो दो खास्वासन ओसे प्रचार। दो ट ledर्डे विज्याब युज खए विज्दिक्स । तैने सो फाइट पैसा खबर नथी? ओय! हवे तो सौने खबर छे फाइट पैसा पर मले छे रिसेच टूल्स, बोटफोलियो अनलेटिक्स औने इन्वेस्टमेंट आइडियास पन अत्यारेज डाउनलोड करो फाइट पैसा हवे तो सौने खबर छे आइट पैसानी साथी रोकान खेयु सरण एने लाब दायक पन जामिंगीरी बजा मा रोकाने जो खमने आदी इन छे रोकान करता पहला संब्धी तमाम दस्ता वेजों आचो प्रायो जग छे IIFL Finance CD Baat CNBC बजार नी क्रेडिट पोलीसी पर निया खास रोजवात्मा विक्रम पाठक अजना दीवस्ति क्रेडिट पोलीसी ने एक्षन नी पर आपनी साथे चर्चा करा माँट आपना इंशना तो जोड़ाएना आशे अतियरा सोब्रथम आपनी साथे जोड़ाएक आशे अश्विन पारेक एडवाईजरी सर्विस सिस्ताम मेनेजिंग पार्टनार अश्विन पारेक अश्विन जे गुड मोरिंग एक परस्पेक्टिव आवखत नी आर्बियाई पोलीसी पासे हतो कि कदाच आपने फेड तरफ थी और अनिया विदेशी सेंट्रल बेंक तरफ थी जे प्रकारना स्टेप्स लेवाँ मावियाँ आशे यहां कोई स्टेप आवता देखा शे जिमा जे स्टेंस बदला तू देखा शे कि पची लिक्विडिटी ओची करा माउशे कि बची व्याददर्म व्रुद्धी करा माउशे आ त्रण माधी कोईपन वस्तू करा माना थिया अवी अने साथे जे स्टेंस यह था अत्रा की हुशे ने ग्रोथ ने बुस्ट आपा माधे नूच अग्याई तरफ थी हजू फोकस रेत्व देखा हुशे के विड़ते जो असर आपाने कहां कि अधर ने अंग स्ट्राइब गर्वाने के चस्त मार्केट मात्र ने ने खास करीने फॉर इसेंट्रबैंको ना जे इतना इशाट माष्णा को जनोंगा ता तम्य प्रकार में आश्चार रख ता कि कड़ाच रेट पर्षरो के अधिर गूळ मांत्रा बने ओआ मात्र Kal again को अव्यार में छो अम टर्यमें किरेंगे नहीं सिस्ट्वंपार्ट मेन बंधने स्ट्रकार और यह आप्र करना का टो धालनी जो शकों का प्रिक्शन निए भी फांद नेbस से नी टृप्सिनों बचेक ना रेट निना निनी निदा पैसाओ पांक फट पैसा के रहे हों फंदर थे पैसा सो 12डर enquुपर 12ज़ सुडिया ऐधhus एधर पोडिया संरीर हों जो़ी दिपॉसितनी शेम इंपर इंपर scree्चिनी रेए साधी रेषोड फट्र इंदेप्र 31 अर निदेए विंदेशन धिए कपिल शिर्टी पर किया प्रामान जो वी और उतरीसके आजीम व ऐगान है वातगी है त विर्थ आजी पेशना की प्रामाने टोर का विरका मेन टार सकुझ उतरीन कियो अधराशना सुझ तो… वे एक थेजिए अफ़के प्सक्राइब एक थोड़ा है, बढ़े पाष्टेटी पंदर बेज़ बेसे पांच वरेखे उन्यों जो था लगए, थे जिए कोई बें भी जांज करूँ मावे, पना एट रद्धी कर वो भी स्दूर्य अर्शेटि कान्फ पारिशन अनौन्स्मे थे प्रकार नो एक मोगी रहाओ छे खरे खरेखर बदिन इक लो एक मोगी रहाओ थे खरेखर में रहाओ थे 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 थोड़ा उख्रसुदी इंटी अप्रेस्रेट्स ना कीवाद वाना कि आवक्ते कोई NBFC ना फंडिंग मांटे नी कोई खास सुचना कोई खास मेजर्स में करो हमारा है तुरे दिए करता NBFC नू कॉस्ट ऑफ बोरिंग वत तु गया है अन्ने एक सेक्टर तरफ तरफ ती NBFC सेक्टर तरफ एक प्रकार नी आशा है कि कर दाच बैंक संथा कर दो ततर नी आशा है वहा ठाच फरी अन्ने सिंख तुम आशा है खात कर दो एक संवा कि ऐस सकत था यह एक पून बेस्त पर अगर जटाँ आज अगर बन जान अगर बैस्ता अगर कर दिए आगरेख कर देदा नहीं को आधिक भी। अपने पासे थी एक प्रस्पेक्टिव समझा मांगी शुक कंजंप्शन लेड ग्रोथ मांटे आप पुलीसी जेशे ते अपने एक समय आपी रही शे के जहां जिमने पनाजुआ लोर इंट्रेस्ट रेट रिजीम नी अंदर ग्रोथ करो शे तेमना मांटे प्रोस्पेक्ट आर्बिय गवर्नर एस वेलेस सरकार तरफ ती पोजिटिव देखाई रहा चे हाँ इन शॉर्ट रन तो लागे छे के गवर्मेंटे इन लेदो छे के कंजंप्शन लेट ग्रोथ कंटीनिव करू जो है अने इतले तमें जो रिपो रेट अने अर्बिय ना कोई रेट्स चेंज करिया न थी अपन इंट्रेस्टिंग वात है छे के तमें लिंक करो बजेट साथ है त्या गवर्मेंट नो एकलो अंबिशियस बॉराइं प्रोग्राम छे अधि सेकंड लेवल इंफरा फंड ना उपर इंफरा इंफरा पुष्ट चेंज करो बोतो पुष्ट चेंज सानो साथ लाग करोड के अधा सेम ताइम अपने इंट्रेस्ट रेट स्लो राखे साथ है अधिक सारी बात और वाकाट फुष्ट चूदी मार्केट ना इनग्कर बात लाके कितनो वकर सुधी मार्केट ना इंट्रेस्ट राख पोली आशियो अन्हें वेदर मॉनेटरी पॉलसी एफेक्टिवली एने कंट्रोल करी सक्षे के नहीं ए वाद जो आनी छे वन फावर किकें था सब्सक्राइब लक्ष्मी जी आपनों पन आना उपर एक प्रस्पेक्टिव समझा मार्गेशु कि जे बौन मार्केट छे गवर्मेंट सिक्यूर्टीज नुँ आखुआ जे सेग्मेंट छे ए आना उपर केवीर इतना रियक करतू देखा शे काई कि इनिशेल रियक्शन आपने जो है तो यहां परफेक्टली एक सेट थाती देखा शे कि डेट मार्केट नुँ रियक्शन जे आना उपर खास हवे आपने डिरेक्शन जे जे ओवरॉल एसेट क्लास नुँ आपने डिसाइड करतू देखा शे तू विक्रम आग्स नी पॉलिसी मा रेट मा काई पेशा नती करें हूँ एना प्रमाणे बॉंड मार्केत मा जे खास्टू गबान अथू बॉंड इल्समा इतो एक आपर माटे अब्यस्ली रुखी जैसे नंबर वान नंबर टू इस अखु जैपन लिक्विडिटी नू होए अथा इंप्लेशन मा होए पोरकास मा होए कि पेलू रेट्स मा होए बद्धा तरफ एक 360 डिग्री राउंडेड जविशनेस आप आप ऑलिसी मा जे जोवा मल्यू छे तो अमने लागे छे कि आ तमें सुपरिपूस कर्सों की आवता का लेगे काल्मी जे ओक्षन छे एपंग अड़िया एक कैंसल कर दिदू छे अने आ अखु मैना मा अने फिनैंशल यह मां लगबाग पर्टी सेवन थाउजन क्रोन्स भी अडिशनल सप्लाई छे तो अमने लागे छे कि आप ऑलिसी एक कैलिस्ट है जै कि आप बॉंड डिल्स आ लेवल मां अंकर थाई चाहे अपकोस तेलनी दाम बतु जोई ने अने ग्लोबल मैक्रो इवेंट्स जोई ने पन इल्स मां मुव्मेंट थाई चाहे छे पन मैसिव दबाण आतू बॉंड इल्स मांने जे सेंटिमेंट जे खुटू दाईगी हो तो मारा इसाब ही धुरू रिवर्स खाईजू चे ने मियर टब मांटे आ बॉंड इल्स मांटे सारी शे ताईज वीरल हवे आ चल्चानी साथ एक मार्केट नों परस्पेक्टिव चुए काए कि मार्केट है बूं मोटा पाई हो एंटीसिपेट के इन बेठू होतू के एटलि सीचुएशन ने के इतना जो हो अने पर्टिकुलरी जे बेंकिंग आने कंजम्शन रिलेक्टेट चे स्टोक्स चे एना पर क्या वू रियक्शन आनू आपने बनता जोईशू तो थोड़ा यलोकोई रिवाइस डाउन पराचे तो एफफ़ाई 23 नूँ जे सीपीआ इंफलेशन नूँ एलोकोई नूँ जे एस्टिमेट चे जे साड़ा चार टका चे एपला करता थोड़ो रिवाइस डाउन तहोँचे गणी वार एम नुँ जे गणी ग्रोथ तरफ जुकान चे अजी पन एज रहे से बीजु चाहिए के जे बॉंड यीड्स नी बाद करिये जे बजेट पची जे यीड्स वदी गया था थोड़ा ये तामें जो टूथाओजन थर्टी टू जे नौ टैनियर जो तो पाच्छु बजेट प्री बजेट लेवल्स पर आविगी चे 675 नी नीचे आविगी जे एक्विटी मा आनू रियक्षिन एप्रावाणे एटले बैंकिंग मा पॉजेटिव रहे से बैंकिंग ना रिजर्ट्स पन सारा आए वा चे अक्रॉस तामें जो सो के पनने PSU ना पन ने प्राइवेट सेक्टर बैंक ना पन जे रिजर्ट्स चे अटलो के सारू ना थी गाइकाल नू पन एडवाण डिक्लाइन नेगेटिव तो अत्यार अपन था में जो तो जे मार्केट नू रियक्षिन चे स्टॉक ने सेक्टर स्पेसिफिक रहे से बैंकिंग तरफ ना जे बीजो सावाल हो तो जे कंजूमर के कंजम्शन साइड तो कंजम्शन साइड माजी पन जे रौ मट्रील इंफलेशन चे पूरी रिवर्ट था पास्वन ना थी थियू तो एने आउता टाइम मा लग से ने मार्जिन पाचे मा रिवर्ट था था टाइम लग से तो फ्रम मार्केट पॉइंट पॉन्ट ऑफ यू बैंकिंग स्ट्रो एक आउट्लूक जे आपियो शे नहीं साथे साथे जे आखा वर्ष मारेना ग्रोथ आउट्लूक ने देव साथ टाकान उपर जे आपने आउता चुवी रहा शे आप परस्पेक्टिव ने अंदर आपने एक कंसंस जे आपने बनतों देखाई रहा शे ए एज बने शे के आ चुआ जे आपरकान नो हाईकाउट जे आपने फ्यूल ने लेड इंफ्रांट उपर नो प्रेशर वद्तू देखाई और जे आको इंफ्रेशन वद्तू देखाई जे आपने आपरा घ्रोथ पाथ ने थोडूक एफेक्क करतू देखाई तो सार आप पर आप के वी रितन कर दो के विर इतनो आप नहीं है, सिनारियों आपने एंटिसिपेट करो हो जोई है? मारा इसाब है तो, इंफलेशन इंपेक्ट कर सेज, और जी RBID पॉलिसी छे, कि वाई, कि वाई, आपने एंपेक्ट कर दो, जोई है, कि वाई, कि वाई, कि वाई, आपने एंपनी इंपनी आपनु कर सेज, यह गिविन इत वान कॉर्टर कि जो है कि अंगार कंशुमर लेट ग्रोथ घ्रीजर्ट इन हाई इनसे था इनकिक अगर अगर इसावे रिजल्स इन हाई इनवारा एसावे वरी आपके लेक्षाटर अपने खाली एक कॉर्टर मादे वार जो है ने जो अचे इंसेट के आमना कि अधित को पालशी रेक्शन लावी है एना करता है पौलेसी रेक्शन अपने के दो के लेट रेमें स्टेबल एक वाटर जो अखी दुनिया मासु था चाहिछ चेह जो तेब इन जो इंडिया माइ इंफलेशन एसेड बबल चेह जो अन्य तेश हमें डिसाइड कर आवे अब जोड़ी कॉश्यस्टाहिं क्योश्यूकुट है। अब जा जोड़ी या ने पर किषी गान पालिशिशियों देशिशितनी है। अब जा जा एक और कोई पालिशियों पॉलिसीन जेशिन्टों जाए घंग मनने लिके चाहिए। एक ब्रेक मारे आपने रुकाई है तियार बाद आज लिक्विडिटी ना फ्रेंट उपर नो डिस्केशन जे आपने आगर उधार है आपने एक्सपर्ट्स आपने साथे जोड़ा है लाशन सब्जावशे के यहां थी आउट्लुक आगर नोखे विरित नो बनतो देखना शन यह हमें कवर करता है पर इमको कौन कवर करता है ताटा एएजी हेल्थ इंशॉरंस का कॉम्प्रेंसिव कवरिज मास्क्स, गल्वस, और पी-पी-कित इंटूटिए ताटा एएजी हेल्थ इंशॉरंस, अजस्टिद नम, फंटास्टिक का दसुझ थिर्ण वाजार निवस, पावर बाइएज कैश, अरे भावी जी बड़े दिन बात, मुझे बेस टामन जूर्वी दिखाओ, एक्षेंच करालू, बिटा एक्सटिएंग में जादा ताटा एग्सटिश्ग में जादा नहीं, सिर्फ पांच परसंट ग्षेंग बेश है 95% एक्सचेंज बेल्यू और 90% बाइबैक भी किसना डाइमंड जुल्री? कुछ जादा नहीं, एक अंजान दोस्ती काफी है, इबिक्स कैश हर खुशी के लिए काफी है हेलो बाच अफ 2022, दुनिया तो यही कह रही है कि अरे, यह लोग पास हो रहे है रिपोर्ट कार्ड में क्या लिखो गए, बस पड़े रहे दो साल घर पे पर दुनिया यह नहीं जानती कि हम क्या लिखेंगे, पेकत्स हो है पर फिर भी मेरी फीज पूरी भड़ी गई मा को एक सेकंड भी बैठे वह नहीं देखा, तकि मुझे ऑनलाइन क्लास के बीच उपना ना पड़ी पापा को मेरी केमिस्टी की पढ़ाई कैसी चल रही है, इसकी चिंता थी जब वो खुद ऑक्सिजन सिलिंडर से सास ले रह थे और यह कोई टेक्सबुक नहीं सिखा पाती, इससी लिए आपको हमारे जैसा बैच कभी नहीं मिलेगा, थैंक यू जब अपनों का साथ हुआ और लाइफ इंशूरंस का परोसा, तो हर मुश्किल से बाउंस बैक मुमकिन है, HDFC Life, सरो ठाके जियो Stock Trading is all about devising strategies that help minimize losses and maximize returns for a financially secure future Here's a chance for you to transform your trading journey with the right skill set through a unique stock trading training program CNBC TV 18 presents Invest Wise, Learn, Earn and Grow, powered by Malkan's View Pढ़ता है, खेलता है, जूता उचलता है, बाड़ता कभी कभी दाड़ कराता है आगे आगे बढ़ता है इंडिया, अमूल दूत पीता है इंडिया कभी-कभी खुशी के लिए एक उधार नहीं काफी है EBICS Cash, हर खुशी के लिए काफी है अरे या, ETF cash था ETF Exchange Traded Funds, अथा, ये stock market के indexes को track करते है वही stocks, और उनके जैसे returns अब stocks में इंवेस्ट करना एक दम ETF है मतलब, easy है, आज ही ETFs में इंवेस्ट करें Mutual Fund Investments are subject to market risks Read all scheme related documents carefully This is Network 18 And you are watching CNBC Bajar Power by EBICS Cash EBICS Cash, हर खुशी के लिए काफी है Welcome back and nagarvadhyay आपनी साथे आपना बदा एक्सपर्ट जुड़ाईल आशन वात था ही रहती लिक्विडिटी ना फ्रेंट उपर तेक वाक्ख दश्मीन जी और लक्ष्मी जी आप बनने नो आना उपर एक वाक्ष्मी जी पेला आपनो एक प्रस्पेक्टिव हैं यह समझा मागे शुड़ाईल जी लिक्विडिटी ना फ्रेंट उपर नूँ आपने अपने अथियार एक सिनारियो जोई रहे आशे ने थ्रस्ट आपवा माटे नो आखी जे एक प्रोसेस था यहती एक प्रोसे अपने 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 लिक्विडिटी ना फ्रेंट उपर नूँ कोई पर प्रकार नूँ ब्रेक छे यह लागती देखाईशा के जे आखी पाल्यूरी माँ एक इंपॉर्टेंट जी अनौंस्मेंट हातू आम एन तो तमें जोसो की लिक्विडिटी मां काई मेजर चेंज बाट जी वाल प्रेंट नु आखंग को वाल बडराव नु तो अनौन आटा हम पर इन वो अ कि लिए जोसो की अर्बेस हो की जे तमें आघन्किंग सिस्क्पली मनें चाव डिवस्नु जे बीक्रपल आखे लिस्विडिटी माईजमेंट क हुगा मां ते अन्ने है लिक्वि अगनिन शिस्टम माँ कगाज एक रिलाप्टांस पन हाथी कि चाउटि वर्स निवाटे तम्हें लिकुरीटी आपी दो हो और और काई तमाब निस्मैट्स खा आए तो तू है अगने आज पोलिसी आपने पड़िए एक्स्ट्रा शब्ड रॉड पार नाती। अपने गोईंग फोवर्ड जहने आवे आवता महिना मां फेर्णी पॉलसी छे तो एवन केविन रिते बालेंटी श्रिंकेज हो और पीजाच मत्ता ज्लोबल केविन हैडविन्स आपने इंफट कर से एना प्रमान है आवता महिना मां आवता बे महिना मां लिक्विरीटियू अपने की विरितना जो हो हैँए अपमने अपने ने काली नानुट यूंस नो हो हो सज्चप ब्रहूच माधने शेरा नहीं कि एपना अट्न है आपार हमेयर से मतलड नियुका चलना तरिय ह treaty method. नियुद एक चलने पाँचवने को अप्रहें। एक खाहिश कि रहें। की अगी जी कम लेकिंत कंप सक Анजनल में debate में। लिग्जादेशने लए, जीजादेशने कंपे टाघारत इक हैं जो आपोटोंगे अपिक अपहरू एक सब्सक्राइख मोजट अपर अपर प्रोच ने तो एक्सपदेग जिग अने ली गजेडी जे जए जए एक्सपडेग का इप साने ओफ ने लीचों सरकार पासे खर्चों कवरमाटे बृत आप अरगूरूम मलि हें अग्यासियों प्रपादे में एक प्रभणगर भी करें करने ले अप्रमाणियेक विचार धारा is अपडे एक इकोनमी नगे ज़ा है जाए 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 टेक्स कलेक्शन वादे अपड़े सर्तार केपक्स मा ने भीजा खर्चाव मा उधारो करी शके लेकोनोई एक्सपांशन वे काखो एक्षोच एक्षे मैनुफेक्ट्ट्रिंग में सर्विस इंडस्ट्री जारे अचैना ओडिन लेवन पर जाए कोविड न पर लाना ले अधले देश मा खरेकर अमीन एक साथू जीडिकून परफॉमंस सुआ आ विचाधारा थी अर्बिया ये आ विचाधारा नी साथे संमत थावा माटे गणी माटे दोया अधिन एक परकार नहीं हो स्चैना जाख ह मैं अधिज दोपना नहीं है साथे साथे लिक्विडिटी मैंशमेंट माटे अ कितला गर गणिवा अथ्रवक्य रिचाधने एंश्मेंट्य टो एं कितला बदा का लिक्विडिटी मैंगमें विंडोश चे ना समय छे आप बद्धानी पाच्छनी विजादार अमाद रहे कर चे तमें जूओ, for example, आप बद्धानी के एक उड़ानी कर चेक जड़ी जूदी गड़ी इलादार अमावी जूदी जूदी फेक्टर्स्ती लिक्टि ने मैंनेश करी चाही चेटी करी ने जुदी जूदी जुदी अंएज ना टार्गेट ने अन्य बज़ेतर ना टरगेट में इस्टें ने शिंट करें परकार, दिए प्राकार निया एक कोप्रेंटरी मोनेटरी पूलिया खिंप्टारे गिए एक बादी शुथी खासकर इन इंफ्लेसय रेत ना अत्यार ना जी आखड़ाओ गें अपने जानिया थे क्या है कि अछया जानिय इन जो तर लागे चे के पी साथ बेया हमना पुर्पी कॉमफर्टेबल छे के हमना कास्पवा मेजर जलिवानी ज़रूर माती लिकुडिटी नोमलाइज़ाशिछिन ना कणा माश मेशर सुपर्पर्टेश चदाच बेकरतन मेना पच्छी परिस्थिति सुथाई टेक्स कलेक् इस सकता से सिस्टमाथी एक वक्ते अर्ग एक दम अजयनी को धियानाव से कदाच एक वाटर सुधी अम्याम चाडवाई रहे हैं लिकुडिटी मैनेज करे शके तो मारी दरस्टी एपीस एक अचला अमी बश्या चला पॉर्टर पूट एक शर्खू मार्कू उठावग एक प्लेट्फॉर्म बनी हो यह मारी सिस्टी भी एफ यह संटे ओंपर म ακडेट्रetrrike से मार्केश्या रेक्ष्या दर्टरिक्ष खिर्प्रांच आइड रिटर्टी भीएफ यह इसनिनोगा से करेस्टी एम्याम चांटिखू चाँ चला पॉर्च बार्रच बार्टर ृत घ आपनो परस्पेक्टिव आयां आप बेंकिंग काउंटर्स उपर अवे अतियार प्रोफिट बुक करो के नभी खरीदारी मांटे अपने ध्यान राखी चकाई काउंटर्स मां बे वस्तों छे एक तो छे के आमने अपने अपने अकोमोडेटिव पॉलिसी की दी तो एमा पीएस्यू बैंक ने वदारे फायत हो था से कंपेर्ड टू अधर्स एनू रिजन्स हुचे कि जे बैंक नी जे बुक होई बैंक से पर गवर्मेंट ना बॉन्ड ल वदारे फायत हो था से अन्य रिजल्ट्स आपने जोया चे तो तम्हें आमा जे बैंक ना काउंटर मा पन ज्यान राखो तो थोड़ो सु फोकस पीएस्यू बैंक तरफ राखवा नू बले मा वोलाटिलिटी वदारे आ से पन अजी पन जे वैलुएशन्स छे बधा वन टा बैंक एलोको नू जे ग्रोध चे डिस्पाइट बावीस त्रिविष्ट का मार्केट चे एलोको नू जे ग्रोध चे एटलीस्ट सिस्टम लेवल ग्रोध थी वदारे जोई छे तो में भी पीएस्यू बैंक तरफ ध्यान राखी सकाए तो स्पेसिक क्वेस्टेन जे क्या है तो तो मेडियम टम वीव है च्वानों मेन आनो एट लिस्ट तो तम है इन्वेस्टेट रही हो तो ये साथे ज विरल, अश्विन जी, लक्ष्मी जी औने अभीजर जी आप सवनों गणों आवार आईया समय फारियो माई साथे आ महत्वनी चर्चा मा जोड़ाया आना मार्केट ना आउटलूक एस बेल एज आईया आपड़या आर्बियानी पोलिसी विपरते शुम महत्वना टेकवाइस लेवाश होए इना आउंगे नी विगत्वापी पंस अगेन गणों आप सवनों तो इस साथे ज क्रेट पोलिसी निया खास रजुआत्मा आतियर मने पन आप जोड़ाजा आगड़ ब्रेट माटे आप जोड़ाया रहो CNBC बजार साथे नमस्कार